नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको पेशाब को खुलकर लाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताने वाले हैं। पेशाब खुलकर ना आ पाना, रुक रुक कर आना या फिर पेशाब ना आने की समस्या होने पर जो यूरिन ब्लेडर होता है उसमें पेशाब जमा होने लग जाता है, जिससे कि धीरे धीरे पेशाब की वेदना बढ़ने लगती है और अगर जल्दी पेशाब ना की जाए तो इससे ब्लेडर में बहुत ही ज़्यादा तेज़ दर्द होने लग जाता है। यूरिन ब्लॉकेज होने पर व्यक्ति ब्लेडर को पूरा खाली नहीं कर पाता है, जिस कारण मूत्राशय में बैक्टीरिया जमा हो जाते हैं और इससे यूरिन इन्फेक्शन का खतरा काफ़ी हद तक बढ़ जाता है। रुक रुक कर पेशाब आने के बहुत सारे कारण होते हैं, जैसे कि ब्लेडर में इन्फेक्शन होना, ब्लेडर या फिर गुर्दे में पथरी होना, यूरिन इन्फेक्शन होना। जो लोग किसी नशे के आदी होते हैं उनको भी इस समस्या का सामना करना पड़ जाता है। इसके लिए बहुत सारे लोग दवाइयों का भी सेवन करते हैं, लेकिन दोस्तों आप बिना किसी मेडिसिनल यूज़ के इस समस्या से राहत पाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खे भी अपना सकते हैं। तो आज हम आपको ऐसे ही कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताने वाले हैं। इसे जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें, ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, जो पहला नुस्खा मैं आपको बताने वाली हूँ उसके लिए आपको आवश्यकता होगी अरंडी के तेल की। इसे इस्तेमाल करने के लिए एक गिलास गर्म पानी में डेढ़ चम्मच अरंडी के तेल को अच्छे से मिला लीजिए और फिर इसका सेवन करिए। दोस्तों, जो अरंडी का तेल है वो आपको बड़ी ही आसानी से किसी भी पंसारी की दुकान पर मिल जाएगा। जब भी आपका पेशाब खुलकर ना आ रहा हो तो इस नुस्खे से आप सिर्फ 15 से 20 मिनट में ही अपने रुके हुए पेशाब को खुलकर ला सकते हैं। ये बहुत ही कारगर घरेलू नुस्खा है इस समस्या के लिए, इसीलिए इसको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, इससे आपको निश्चित तौर पर ही फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों, जो प्याज होता है वो भी इसके लिए बहुत ही प्रभावशाली माना जाता है। इसे इस्तेमाल करने के लिए एक मीडियम साइज़ के प्याज को पीस कर उसमें उतना ही गेहूं का आटा मिलाकर हल्का गर्म करके पेट के निचले भाग में लेप कीजिए। दोस्तों, ऐसे करने से भी 15 से 20 मिनट में ही आपका रुका हुआ पेशाब खुलकर आने लग जाएगा। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।